Hello friends, welcome back with the new video. मेरा नाम है उत्कर्ष। दोस्तों, Technical analysis की हमने पिछली वीडियो में एक पैटर्न देखा था जिसका नाम था the doji pattern. Doji pattern की अगर आपको वो वीडियो देखनी है, आप आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक और नए सिंगल candlestick pattern को देखने वाले हैं जिसका नाम है the paper umbrella. Paper umbrella किस तरीके का दिखता है, इसके किस तरीके से एनालाइज किया जाता है और किस तरीके से हम इसमें ट्रेड ले सकते हैं, स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, आज की इस वीडियो में आपको सभी चीजें पता लगेंगी। सो दोस्तों, बिना देरी के आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, ये जो पैटर्न आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं यही है हमारा paper umbrella pattern. इसे paper umbrella pattern क्यों कहा जाता है? क्योंकि आप इसका अपीयरेंस देखिए, ये कहीं ना कहीं अम्ब्रेला की तरह दिखता है। ऊपर की तरफ आप छाता देख सकते हैं और नीचे की तरफ आप इसका डंडा देख सकते हैं। तो बिल्कुल छाते की तरह ये दिखता है, इसीलिए इसका नाम paper umbrella pattern है। तो दोस्तों, ये जो पैटर्न है ये हमारा डायरेक्शनल ट्रेड सेटअप करने में हमारी मदद करता है। इसको हम पहचानेंगे कैसे? कभी भी चार्ट में अगर इस तरीके का पैटर्न अगर आ जाएगा तो आप किस तरीके से उसे कंफर्म करेंगे कि ये paper umbrella pattern ही है? तो दोस्तों, इसकी कुछ खासियत होती है। सबसे पहली खासियत ये होती है कि इसकी जो रियल बॉडी होती है वो स्मॉल होती है और जो इसकी लोअर शेडो होती है वो लॉन्ग होती है। दोनों ही फिगर में आप देख पा रहे हैं, चाहे तो वो बुलिश कैंडल है चाहे तो वो बियरिश कैंडल है, दोनों में ही जो रियल बॉडी है वो स्मॉल है और जो लोअर शेडो है वो काफी लंबी है। दोस्तों, paper umbrella pattern में ये माना जाता है कि यहाँ पर जो ये कैंडल बनती है इसकी जो लोअर शेडो होगी वो कम से कम दो गुनी होगी इसकी रियल बॉडी के, और इसी को हम लोग कहते हैं shadow to real body ratio. Example के लिए ये कैंडल आपके सामने है, इसका जो ओपन प्राइस है वो है हंड्रेड रुपीज, इसका जो हाई प्राइस है वो है वन हंड्रेड थ्री रुपीज, इसका जो लो प्राइस है वो है नाइन्टी फोर रुपीज और जो इसकी क्लोजिंग हुई है वो एक सौ दो रुपए पे हुई है। अब दोस्तों, अगर हम इसकी रियल बॉडी की लेंथ निकालें तो इसकी रियल बॉडी की लेंथ कितनी आएगी? रियल बॉडी की लेंथ आप देख सकते हैं कि क्लोजिंग माइनस ओपन कर दीजिए, वो इसकी रियल बॉडी की लेंथ हो जाएगी। तो वो आप देख पा रहे हैं एक सौ दो माइनस सौ करने पे आया आपका दो, तो दो यूनिट आपकी यहाँ पे रियल बॉडी की लेंथ है। इसके अलावा अगर मैं आपसे पूछूं लोअर शेडो की लेंथ कितनी है, तो लोअर शेडो की लेंथ कितनी हो जाएगी आपकी, open minus low. Open price है आपकी हंड्रेड और जो लो प्राइस है वो है आपकी नाइन्टी फोर, तो ये हो जाता है आपका छह यूनिट। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि लोअर शेडो की लेंथ रियल बॉडी की दो गुनी तो होनी ही चाहिए, तो इसीलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लोअर शेडो की लेंथ आई है छह और रियल बॉडी की लेंथ आई है दो, जो कि दो गुने से अधिक है। तो दोस्तों, इस तरीके की कैंडल क्वालिफाई करती है paper umbrella pattern फॉर्मेशन के लिए। दोस्तों, paper umbrella pattern आपका दो तरीके से बन सकता है। सबसे पहला केस होता है the hammer formation. Hammer formation के केस में सबसे पहले एक डाउन ट्रेंड बनता है, उसके बाद आपकी paper umbrella candle बनती है, फिर उसके बाद अप ट्रेंड बनना शुरू हो जाता है। सो ये होता है आपका द हैमर फॉर्मेशन। दूसरा केस होता है आपका the hanging man. Hanging man के केस में सबसे पहले एक अप ट्रेंड बनता है, फिर आपकी paper umbrella candle बनती है उसके बाद से एक डाउन ट्रेंड बनना शुरू हो जाता है। सो दोस्तों, इसी को कहते हैं हम लोग दी हैंगिंग मैन। चलिए दोस्तों, अब हम इन दोनों ही केस को एनालाइज करते हैं और देखते हैं किस तरीके से हम वहां पर ट्रेड ले सकते हैं, कितना हमें स्टॉप लॉस लगाना चाहिए और अपना प्रॉफिट बुक करना चाहिए। सो दोस्तों, सबसे पहला केस हम डिस्कस करने जा रहे हैं दी हैमर फॉर्मेशन। इसके लिए आप ये चार्ट देख पा रहे हैं, ये ग्लेनमार्क फार्मा का चार्ट है। इसे मैंने फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे सेट कर रखा है। इस चार्ट में आप ये कैंडल देख पा रहे हैं, ये हमारी एक paper umbrella candle बनी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले एक ये डाउन ट्रेंड बना, इसके बाद हमारी paper umbrella candle बनी, इसके बाद ये नया अप ट्रेंड शुरू हो गया। तो दोस्तों, इस पैटर्न को देखते हुए आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं और प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। इसके लिए आप देख सकते हैं कि जब इस कैंडल की क्लोजिंग हो जाएगी, इसकी जो क्लोजिंग प्राइस है वो 573.15 है, तो आप 573.15 के आसपास इसमें एंट्री ले सकते हैं। और यहाँ पे जो आपको स्टॉप लॉस लगाना होगा वो इस कैंडल का सबसे लोएस्ट पॉइंट पे लगाना होगा। इस कैंडल का सबसे लोएस्ट प्राइस है आपका पाँच सौ बहत्तर रुपए दस पैसे। तो आप पाँच सौ बहत्तर रुपए दस पैसे पे अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं और ट्रेड एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो अप नया ट्रेंड बनेगा वो आपका अप ट्रेंड बनेगा और यहाँ पे आप स्टॉक को बाय करके प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों, अभी हम डिस्कस करने वाले हैं हमारा सेकंड केस जो कि है दी हैंगिंग मैन। ये जो चार्ट आपके सामने ओपन है ये एच डी एफ सी बैंक का चार्ट है। इसे मैंने 5 मिनट टाइम फ्रेम पे सेट कर रखा है। इस चार्ट में आप ये कैंडल देख पा रहे हैं जिसके ऊपर मेरा अभी पॉइंटर है, ये हमारी paper umbrella candle यहाँ पे बनती हुई हमें दिख रही है। और जैसा कि मैंने आपको बताया है कि हैंगिंग मैन का फॉर्मेशन एक अप ट्रेंड बनने के बाद बनता है। तो दोस्तों, इस चार्ट में आप देख सकते हैं सबसे पहले यह एक अप ट्रेंड बना, इसके बाद यहाँ पे ये paper umbrella candle बनी, इसके बाद ये एक डाउन ट्रेंड शुरू हो गया। तो दोस्तों, यहाँ पे आप शॉर्ट सेलिंग करके अपना प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर हम इस कैंडल को देखें, हमारी paper umbrella candle को, इसका जो ओपन प्राइस है वो चौदह सौ अस्सी रुपये पाँच पैसे है, इसका जो क्लोजिंग प्राइस है वो चौदह सौ अस्सी रुपये पचासी पैसे है। तो आप इसके क्लोजिंग के अराउंड इसमें एंट्री ले सकते हैं और शॉर्ट सेलिंग कर सकते हैं। तो चौदह सौ अस्सी पॉइंट आठ पाँच के अप्रॉक्स आपने इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग करी और यहाँ पर जो आपको स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा वो इसका हाईएस्ट प्राइस पे लगाना पड़ेगा। इस कैंडल की जो हाईएस्ट प्राइस है वो चौदह सौ इक्यासी पॉइंट पाँच पाँच है। तो चौदह सौ इक्यासी पॉइंट पाँच पाँच पे आप अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं और इसके बाद इस ट्रेड को एंजॉय कर सकते हैं। और जैसे ही इस कैंडल के अंदर मोर देन 0.5% का मूव आ जाता है तो आप अपना प्रॉफिट वहां पे बुक कर सकते हैं। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही, जहां पे हमने दो इंपॉर्टेंट फॉर्मेशन देखे। सबसे पहला था हमारा दी हैमर फॉर्मेशन, दूसरा था हमारा दी हैंगिंग मैन। इन दोनों ही पैटर्न को आप एक बार फिर से एनालाइज करिएगा और अपने आप एक चार्ट ओपन करके उसमें एक ट्रेड फाइंड करने की कोशिश करिएगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपका कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में मुझसे जरूर पूछिएगा, आपको उसका रिप्लाई जरूर मिलेगा। दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। मिलेंगे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।